दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी सची घटना के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसे सुनकर साहद आप रो पड़े क्योंकि ये वीडियो एक ऐसी कुत्ते के बारे में है जिसने अपनी पूरी जिंदिगी अपने मालिक के इंतजार में बिता दी ये घटना कई सालों पेले की है रशिया में रहने वाला एक यंग कपल जो टोगलियाती नाम की एक जगे पर रहता था उन्होंने डिसाइड किया कि वो एक कुत्ते को गोद लेंगे और वो अपने घर में एक जर्मन सेपड का बच्चा ले आए जब वो बड़ा हो गया और अ एक दिन काफी खुबसूरत था और सब उस दिन काफी खुश थे इसलिए यंग कपल छुटिया मनाने अपने घर से निकल गया पर रास्ते में उनकी कार का एक्सिडेंट किसी दूसरी कार से हो गया बद किसमती से कार के एयरबेक नहीं खुले और दोनों कपल की मोध हो गई सिर्फ वो कुट्ता ही एक्सिडेंट में बच पाया जो कि किसी चमतकार से कम नहीं था इस दिन के बाद वो कुट्ता रोज उस जगे पर अपने मालिक का इंतजार करता इस दोरान दिन महीने और साल गुजर गए लेकिन उस कुट्ते ने इस जगे पर इंतजार करना नहीं चोड़ा वो रोज उस जगे पर इस विश्वास के साथ जाता कि उसके मालिक लोट आएंगे पास रहने वाले लोगों ने उस कुटे को नोटिस किया लेकिन सालों भीतने के बाद भी वो कुटा सड़क के किनारे वाली अपनी जगे से ठस से मस नहीं हुआ लोगों ने उसे घ खाना किला देते अब उस सहर के सभी लोग उसे पेचानने लगे थे और वो काफी फेमस हो गया था जब साथ साल बीद गए तब एक व्यक्ति को कुछ बदला बदला लगा क्योंकि वो सड़क अचानक से खाली हो गई थी जब आसपास के लोग खाना लेकर आए तो उन्हें वो कुत्ता वहाँ नहीं मिला अब लोगों को उसकी चिंता होने लगी उनकी धड़कने तेज हो गई थी क्योंकि वो समझ गए थे कि अब वो उस कुत्ते को कभी नहीं देख पाएंगे वहाँ रहने वाले एक लोकल व्यक्ति को वो कुत्ता जंगल में लेटा हुआ मिला उ आज वो इसमारक लोगों को प्यार और निश्टा की याद दिलाता है जिसे आज कल के लोग भूल चुके हैं लोग केते हैं कि जो भी इसकी नाग को छूता है उसकी जिन्दगी में गुड़ लग और खुशियां आती है दोस्तों इस खूपसुरत काहानी के लिए एक लाइ कि उन्ते हैं कि और खुवड़ गुझ जब कर दे चादानी के लिए पया वुदा है जिसे हम सेगी में ओ़षियां है जिसे हम सेग़् के लिए दोब हैं खुशियां है वाल चुक्ट जो बाल बाल चुशियां है।